कौन होगा पंजाब का सीएम चेहरा? पंजाब में विधानसभा चुनाव सर पर है। अभी तक Congress ने इस चुनाव में अपने मुख्यमंत्री चेहरे का ऐलान नहीं किया और इसका दबाव पार्टी पर साफ तौर पर देखने को मिल रहा है। इस बीच जालंधर में पंजाब Congress अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू ने पार्टी नेता Rahul Gandhi की मौजूदगी में इशारों ही इशारों में सवाल किया कि राज्य में Congress का सीएम कौन होगा। इस पर Rahul Gandhi ने सिद्धू को जवाब दिया और कहा, सीएम उम्मीदवार पर फैसला जल्द किया जाएगा, लेकिन सीएम कौन होगा इसका ऐलान सर्वे के बाद किया जाएगा। चुनाव संयुक्त चेहरे पर ही लड़ा जाएगा। Congress शुरू से ही इस बात पर जोर देती रही कि चुनाव संयुक्त चेहरे पर ही लड़ा जाएगा, लेकिन पंजाब में जिस प्रकार से सिद्धू और चन्नी के बीच खींचतान चल रही है, उसे लेकर पार्टी भी खासी चिंतित नजर आ रही थी। सिद्धू लगातार खुद को मुख्यमंत्री का चेहरा स्थापित करने में लगे हुए थे। हालांकि सिद्धू ने कभी भी खुलकर मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जाहिर नहीं की। ऐसे में बड़ा सवाल है कि Congress सीएम फेस के रूप में नवजोत सिंह सिद्धू और चरणजीत सिंह चन्नी में किस पर दांव खेलेगी Congress. कार्यकर्ताओं से सलाह करके मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित करेंगे। जालंधर में Rahul Gandhi ने भले ही स्टेज से ये कह दिया कि भले ही Congress की ये नीति ना हो, लेकिन जल्द ही वो कार्यकर्ताओं के साथ सलाह करके मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित कर देंगे। माना जा रहा है कि पंजाब दौरे से पहले ही Rahul Gandhi इसे लेकर पूरा होमवर्क कर चुके थे, क्योंकि Congress चुनाव के दौरान एससी को हटाकर किसी जाट को चेहरा बनाने की हिम्मत नहीं जुटा पाती। विपक्ष पहले ही ये आरोप लगा रहा है कि Congress ने चन्नी को नाइट वॉचमैन की तरह यूज किया। ऐसे में अगर Congress सिद्धू को चेहरा बनाती है तो दलित वोट बैंक खिसक जाएगा।
में बात हुई कि आगे पंजाब को कौन लीड करेगा। मीडिया वाले उसको सीएम कैंडिडेट कहते हैं। दोनों चन्नी जी ने और सिद्धू जी ने गाड़ी में मुझे कहा कि देखिए, पंजाब में सबसे बड़ा सवाल Congress पार्टी को पंजाब में कौन लीड करेगा। और दोनों ने मुझे आश्वासन दिया और मैं बहुत खुश हुआ कि देखिए, दो लोग तो लीड नहीं कर सकते, एक ही व्यक्ति लीड करेगा। और दोनों ने मुझे कहा, जो भी लीड करेगा कसम खा के दूसरा व्यक्ति अपना पूरा दम, अपनी पूरी शक्ति उसकी मदद करने में लगा देगा।
सीएम ने Congress पार्टी में एकता का संदेश दिया।
जालंधर की फतेह रैली में पंजाब के सीएम ने Congress पार्टी में एकता का संदेश दिया। उन्होंने कहा, हमारे बीच कोई लड़ाई नहीं है। पंजाब चुनावों के लिए मुख्यमंत्री चेहरे की घोषणा करें, हम एक साथ खड़े रहेंगे। जिस वक्त पंजाब सीएम ये संदेश दे रहे थे, उस समय कार्यक्रम में Congress नेता Rahul Gandhi भी मौजूद थे। हालांकि दोनों ने सीएम चेहरों को लेकर अपने अपने को प्रोजेक्ट किया। चन्नी ने पार्टी से मांगे 5 साल। वहीं मौजूदा सीएम चन्नी ने पार्टी से 5 साल मांगे। उन्होंने कहा, मुझे 111 दिन मिले, ना मैं सोया और ना ही किसी को सोने दिया। सीएम चन्नी ने कहा, अगर पार्टी को उनका काम पसंद आया तो मुझे पूरे 5 साल भी दो। सिद्धू को कहा, बाहर वालों को मौका ना दो कि वो हम पर सवाल उठाएं कि कोई लड़ाई है। मैं किसी पद के लिए अपनी पार्टी और पंजाब का नुकसान नहीं पहुंचा सकता। मुझे फैसले लेने की ताकत देना, सिद्धू। उधर रैली को संबोधित करते हुए सिद्धू ने पार्टी को इशारे इशारे में सीएम चेहरा प्रोजेक्ट करने का संकेत दिया। उन्होंने Rahul Gandhi को कहा, पंजाब के लोगों के 3 सवाल हैं, वो पूछ रहे हैं, इस कीचड़ से हमें कौन निकालेगा? दूसरा सवाल है, वो कैसे निकालेगा? उसके पास कौन सा एजेंडा या रोड मैप है? तीसरा सबसे बड़ा सवाल सीएम चेहरे को लेकर है। सिद्धू ने पूछा, सीएम का चेहरा कौन होगा? अगर इसका जवाब मिलता है तो पंजाब में 70 सीटों के साथ Congress की सरकार बनेगी। सिद्धू ने कहा कि उन्हें दर्शनी घोड़ा न बना देना, मुझे फैसला लेने की ताकत देना। ज्यादातर नेता चन्नी के पक्ष में हैं। मोहिंद्रा ने कहा कि मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित करने की जरूरत Congress के लिए और भी महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि आपने भगवंत मान को अपना उम्मीदवार बनाया, जबकि शियत इस पद के लिए सुखबीर बादल को पेश कर रही है। मोहिंद्रा के कैबिनेट सहयोगी राणा गुरजीत सिंह ने भी चन्नी के पीछे अपना वजन डालते हुए कहा कि पार्टी के सत्ता में वापस आने के बाद मुख्यमंत्री के रूप में उनके बने रहने पर सवालिया निशान लगाना आत्मघाती साबित हो सकता है। राणा गुरजीत सिंह ने कहा कि चन्नी ने केवल 3 महीने में बहुत अच्छा काम किया। कैबिनेट मंत्री तृप्त राजेंद्र सिंह बाजवा और साथ ही शाहकोट के विधायक हरदेव भी चन्नी को मुख्यमंत्री बनाने के विचार का समर्थन कर रहे हैं। हालांकि Congress के मुख्य प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला, जो इस सप्ताह चंडीगढ़ में थे, उन्होंने इस मुद्दे पर एक सवाल के जवाब दिया और कहा, सिद्धू जी पंजाब Congress के सरदार हैं, चन्नी जी सरकार के सरदार हैं और हम सामूहिक नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे। पंजाब में 20 फरवरी को डाले जाएंगे वोट।
पंजाब में 20 फरवरी को डाले जाएंगे वोट। पंजाब में विधानसभा चुनाव के लिए 20 फरवरी को वोट डाले जाएंगे और वोटों की गिनती 10 मार्च को होगी। इस चुनाव में सत्तारूढ़ Congress का मुकाबला Aam Aadmi Party, शिरोमणि अकाली दल और साथ ही बीजेपी पंजाब लोक Congress गठबंधन से है। Aam Aadmi Party भगवंत मान के नेतृत्व में चुनाव लड़ रही है, वहीं अकाली दल सुखबीर बादल के चेहरे को आगे चुनावी मैदान में कर चुकी है। बता दें कि Congress पार्टी ने पिछले साल सितंबर में कैप्टन अमरिंदर सिंह को सीएम पद से हटाने के बाद चन्नी को सरकार की कमान दी थी। चरणजीत सिंह चन्नी की ओर से भी Congress हाईकमान पर सीएम उम्मीदवार घोषित करने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। बहरहाल Rahul Gandhi ने भी इस बात के स्पष्ट संकेत दे दिए कि Aam Aadmi Party की तरह वो भी जल्द ही वर्करों से चर्चा करेंगे और मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित कर देंगे। Special desk, Total TV.